नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the news launcher के इस यूट्यूब मंच पर। बदला बदला हिंदुस्तान आपको कैसा नजर आ रहा है? एक ऐसा हिंदुस्तान जिसमें सत्ता के शीर्ष पर बैठा हुआ नेता खुद को इतना सर्वशक्तिमान समझ ले कि उसकी पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष देवताओं का देवता तक कहने लगे, वो खुद को अवतारी पुरुष मानने लगे। लेकिन उस अवतार को भी जब nitish kumar और chandrababu naidu के सामने घुटने टेकने पर मजबूर होना पड़े तो आप सोच सकते हैं कि हिंदुस्तान की सियासत में आने वाले दिनों में कौन से नए राजनीतिक गुल खिलते हुए दिख सकते हैं और कौन से नए राजनीतिक गुल को खिलते हुए देखने से रोकने की कवायद में तरह-तरह के ट्रैप में फंसाने की कोशिशें हो सकती हैं। हिंदुस्तान की सियासत में गठबंधन नई चीज नहीं है, गठबंधन का स्वर्णिम दौर वापस आ गया है। लेकिन गठबंधन होना, गठबंधन के अंदर भरोसा होना और अटल बिहारी वाजपेयी के शब्दों को उधार लेकर कहें तो गठबंधन धर्म का पालन करना, ये इतनी बड़ी चीज है जिसको लेकर मौजूदा सत्ता का निजाम गठबंधन धर्म का पालन करने का कोई इतिहास रखता हो ऐसा किसी को नहीं पता। गठबंधन धर्म क्या यही होता है कि बिहार में चिराग मॉडल का इस्तेमाल कर nitish kumar की पार्टी को छोटा किया जाए? गठबंधन धर्म क्या यही होता है कि लंबे समय तक गठबंधन का हिस्सा रही उद्धव ठाकरे की शिवसेना को बाला साहब ठाकरे की विरासत को खंड खंड कर दिया जाए, गुवाहाटी मॉडल खेला जाए? और गठबंधन धर्म क्या यही होता है कि ईडी और सीबीआई के दुरुपयोग की इंतहा हो जाए? गठबंधन धर्म क्या यही होता है कि शिरोमणि अकाली दल किसानों की राजनीति करने वाली पार्टी को गठबंधन और मंत्री पद तक छोड़कर सबसे पुराने सहयोगी दल रहे पंजाब की इस पार्टी को भारतीय जनता पार्टी का साथ छोड़ना पड़ जाए? और गठबंधन धर्म क्या यही होता है कि फारूक अब्दुल्ला के साथ भी सरकार बनाई जाए और महबूबा मुफ्ती के साथ भी सरकार बनाई जाए? हिंदुस्तान की सियासत में गठबंधन की बात सभी करते हैं, लेकिन अब जिस गठबंधन का दावा पेश करने के लिए पूरी कवायद चल रही है, उस कवायद के बीच आज शाम राष्ट्रपति भवन पहुंचने की तैयारी होने की भी खबरें हैं। आज शाम या देर रात तक राष्ट्रपति भवन में औपचारिक दावा पेश किया जाएगा। प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया, लोकसभा भंग करने की सिफारिश कर दी और लोकसभा को भंग भी कर दिया गया। यानी लोकसभा के तय कार्यकाल के 12 दिनों पहले लोकसभा को भंग कर दिया गया, जो एक विधायी परंपरा है और प्रक्रिया है, उसके तहत नई लोकसभा के गठन का रास्ता साफ हो गया। और जनता ने जो मैंडेट दिया है उसमें छप्पन इंच की छाती, एक अकेला सब पर भारी। सदन के अंदर आपने सुना होगा, एक अकेला कितनों पर भारी। जरा ये क्लिप देख लीजिए।
देश देख रहा है, देश देख रहा है, एक अकेला कितनों को भारी पड़ रहा है।
तो देखा आपने, जिस अट्ठाहस के साथ राज्यसभा में यह कहा जा रहा था कि एक अकेला कितनों पर भारी, वो एक अकेला आज बहुमत के आंकड़े से 32 सीट नीचे है। और 32 सीटों के लिए 32 पार्टियों की अगर गुहार करने की नौबत आए, उससे भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। और अब तो सियासत एक ऐसे दौर में चल रही है जहां समता, ममता, जयललिता अलग-अलग पार्टियां और 24 पार्टियों का जो गठबंधन अटल बिहारी वाजपेयी चला रहे थे, आज वो नौबत नहीं है। दौर वही वापस आ रहा है, लेकिन सरकार को चलाने के लिए पावर शेयरिंग के साथ, सत्ता में मजबूती के साथ सहयोगी दलों को भागीदारी का एहसास कराने वाला कोई क्रेडिबल चेहरा नहीं है। वैसा क्रेडिबल चेहरा जो संयुक्त मोर्चे के दौर में हरकिशन सिंह सुरजीत के रूप में था, अटल बिहारी वाजपेयी की एनडीए के दौर में जॉर्ज फर्नांडिस के रूप में था और मनमोहन सिंह के दौर में, यूपीए के दौर में सोनिया गांधी के रूप में था। तो आज तो एक भी ऐसा चेहरा नरेंद्र मोदी के पास नहीं है जिसमें हरकिशन सिंह सुरजीत, जॉर्ज फर्नांडिस या सोनिया गांधी जैसी काबिलियत हो। सबको साथ में लेकर, साथ में लेकर चलने की कुव्वत हो। लेकिन सियासत है, मजबूरियां हैं और इस मजबूरियों के बीच जो दो लोग समर्थन देने जा रहे हैं, क्या वो समर्थन बाहर से देंगे? क्या लोकसभा अध्यक्ष का पद टीडीपी को मिलेगा? कई सारे सवाल यहां खड़े होते हैं कि तेलुगु देशम पार्टी लोकसभा अध्यक्ष का पद जब मांग रही है तो क्या नरेंद्र मोदी और अमित शाह उन्हें देने के लिए तैयार होंगे? बड़ी चर्चा तो यह भी है कि अमित शाह को गृह मंत्री के पद पर कुछ राजनीतिक दल समर्थन जो दे रहे हैं वो नहीं चाहते। लेकिन इन सबसे बड़ा सवाल, क्या nitish kumar और chandrababu naidu, क्या ये दोनों की पार्टियां 28 सांसद हैं, क्या ये दोनों की पार्टियां पूर्व में सबक से, पूर्व के सबक नहीं बिना लिए आ गई हैं? एक को सलाखों के पीछे जाना पड़ा था chandrababu naidu को, और एक को उनकी पार्टी को खंड खंड किया गया। और पूर्व में क्या क्या हुआ है इन दोनों की पार्टियों के साथ मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहले जनता दल यूनाइटेड की बात, चिराग मॉडल की बात मैंने की कि चिराग मॉडल के तहत nitish kumar की पार्टी को छोटा बनाया गया था। आगे की बात भी जान लीजिए, चिराग मॉडल से आगे जाकर देखने पर साफ दिखाई देता है कि बिहार में जनता दल यूनाइटेड को तोड़ने के लिए किसे किसका इस्तेमाल किया गया था? nitish kumar के सबसे ट्रस्टेड व्यक्ति का। अंत में वो व्यक्ति भारतीय जनता पार्टी में चले गए, नाम आरसीपी सिंह, राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रहे, केंद्र में मंत्री भी बनाया गया, यानी जिसे मंत्री बनाया उसे तोड़ने की कवायद में कदम बढ़ा दिया। chandrababu naidu ने भी पिछली बार एक मंत्री बनाया था मोदी वन के कार्यकाल में, अशोक गजपति राजू।
और उसके बाद उन्हें अपने मंत्री को इस्तीफा दिलाना पड़ा। और नाराज तो वो इतने हुए कि chandrababu naidu ने अविश्वास प्रस्ताव तक लाने का फैसला किया। संसद में अविश्वास प्रस्ताव उनकी पार्टी ने लाया नरेंद्र मोदी के खिलाफ। और ये बयान भी लोगों ने सुना था chandrababu naidu का कि इस देश में नरेंद्र मोदी से बेहतर प्रधानमंत्री कोई भी हो सकता है। तो क्या chandrababu naidu बाहर से समर्थन अभी देंगे? ये बड़ा सवाल है। और बड़ा सवाल इसलिए है क्योंकि इन दोनों पार्टियों ने यदि समय रहते फैसला नहीं लिया, सरकार के अंदर घुसने की गलती अगर chandrababu naidu और nitish kumar ने कर दी, तो तय मानिए कि नरेंद्र मोदी के 240 के आंकड़े को दो सौ बहत्तर तक पहुंचने से रोका नहीं जा सकता और इन दोनों पार्टियों का अस्तित्व समाप्त हो सकता है। chandrababu naidu के पार्टी के, टीडीपी के कई राज्यसभा सांसदों को भारतीय जनता पार्टी ने पार्टी तोड़कर अपनी पार्टी में शामिल करवाया था। यह पूरे देश ने देखा था कि राज्यसभा में उनकी पार्टी के सांसदों को कैसे तोड़ा गया था। यह पूरे देश ने देखा कि आरसीपी सिंह के माध्यम से कौन सा खेल खेला गया nitish kumar के साथ, चिराग मॉडल के रूप में कौन सा खेल खेला गया, यह सबने देखा था। और सबने तो यह भी देखा कि किस प्रकार से महाराष्ट्र में शरद पवार की पार्टी और उद्धव ठाकरे की पार्टी, इन दोनों की पार्टियों को तोड़ा गया। ईडी का, जांच एजेंसियों का प्रकोप chandrababu naidu पर भी रहा है। क्या वो नरेंद्र मोदी को समर्थन दे रहे हैं? और समर्थन अगर वो दे रहे हैं तो सरकार में शामिल हो रहे हैं? ये इतना बड़ा सवाल है जो इन दोनों के राजनीतिक अस्तित्व से जुड़ा हुआ है। मत भूलिए कि नवीन पटनायक ने भी लंबे समय तक समर्थन दिया था। क्या किया गया उनकी पार्टी के साथ? क्या हुआ है आज उन उड़ीसा में? अंदर खाने समझौते की बात की गई और फिर उसके बाद क्या हुआ है वो मैंडेट के रूप में दिखाई दे रहा है कि जो अंदर खाने तालमेल नहीं हुआ, जो एक बैकरूम पॉलिटिक्स के तहत जो समझौता हुआ, उस समझौते से मुकर कर पीठ में छुरा, पीठ में छुरा घोंपने का काम किसने किया? आज की तारीख में नवीन पटनायक से बेहतर कोई नहीं जानता कि क्या उनके अपने लोगों ने किया या उनकी पार्टी को गठबंधन का लालच देने वाले लोगों ने किया। आज सिर्फ वो इस्तीफा देकर 24 साल तक मुख्यमंत्री रहने का रिकॉर्ड बनाने वाले भूतपूर्व मुख्यमंत्री के तौर पर ही उनकी पहचान अब रह गई। हिंदुस्तान की सियासत में भारतीय जनता पार्टी का साथ देने वाले और नरेंद्र मोदी और अमित शाह का साथ देकर मंत्रिमंडल का हिस्सा बनने वाली पार्टियों के साथ क्या होता है ये सबको पता है। और यकीन मानिए दोस्तों, chandrababu naidu अगर सत्ता में हिस्सेदार नहीं बनते हैं, जैसे उनकी फितरत रही है, अटल बिहारी वाजपेयी को भी बाहर से समर्थन दिया, लोकसभा अध्यक्ष का पद लिया, यहां अगर लोकसभा अध्यक्ष का पद वो लेने में कामयाब नहीं हुए तो इंडिया गठबंधन की तरफ से भी chandrababu naidu को यह ऑफर दिया जा सकता है कि आप अपना कैंडिडेट खड़ा कीजिए लोकसभा अध्यक्ष का, पूरा इंडिया गठबंधन आपके साथ है। ये दो पार्टियों के अस्तित्व का सवाल सबसे पहले खड़ा होता है। पवन कल्याण की पार्टी भी इन्हीं के साथ है, लेकिन मूल रूप से दो पार्टियों का अस्तित्व।
जनता दल यूनाइटेड और chandrababu naidu, इन दो पार्टियों के अस्तित्व के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि ये बाहर से समर्थन दे, अन्यथा भारतीय जनता पार्टी इनकी पार्टी को खा जाएगी। इस बात को तय मानिए। nitish kumar गठबंधन में थे और जो पार्टी गठबंधन में हो और गठबंधन धर्म निभा रही हो, अरुणाचल प्रदेश में उसके विधायकों को भाजपा ने शामिल करवा लिया। पटना में जाकर जब nitish kumar गठबंधन का हिस्सा पहले थे, उस दौर में 2022 में पटना में जाकर के भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा ने बयान दिया, कांग्रेस मुक्त भारत के बाद अब आने वाले वक्त में इस देश में क्षेत्रीय दलों का सफाया हो जाएगा। जिस राज्य में आप क्षेत्रीय दल के साथ सरकार चला रहे हो और उस राज्य में जाकर यह कह रहे हैं कि क्षेत्रीय दल का सफाया हो जाएगा, कांग्रेस मुक्त भारत कह रहे थे, आज क्या स्थिति है? तो व्यक्ति का चाल, चरित्र और चेहरा नहीं बदलता है, यह तय है। कोई भी व्यक्ति हो, हम आप कोई भी हो सकता है, उसकी फितरत नहीं बदलती है। और फितरत तो मौजूदा सत्ता के निजाम की रही है, जांच एजेंसियों, जासूसी, इन सब के माध्यम से पॉलिटिकल ब्लैकमेलिंग का जो एक धंधा चलता रहा है, तो क्या मौजूदा सत्ता का निजाम उससे अलग सोच भी सकता है क्या? क्या नरेंद्र मोदी और अमित शाह की सत्ता के अलावा विपक्षी बेंचों पर बैठ करके पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग की या विधायी प्रोसीडिंग की कोई पॉलिटिकल औपचारिक ट्रेनिंग हुई है क्या? सत्ता के साथ पॉलिटिकल करियर शुरू हुआ, सत्ता के साथ विधायी करियर शुरू हुआ, सत्ता के साथ सत्ता को एक सीईओ की तरह चलाने की मानसिकता, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की तरह चलाने की मानसिकता के साथ एक ऐसी कवायद की गई जिस कवायद ने इस देश की राजनीतिक रवायत को बदलने की दिशा में कदम बढ़ाया और उस बदलने की दिशा से इतर जाकर अब जब लोकतांत्रिक तरीके से सरकार चलाने की बारी आ रही है तो सबसे ज्यादा राजनीति के माहिर खिलाड़ी माने जाने वाले nitish kumar और chandrababu naidu इस अहमियत को बेहतर समझते हैं कि सरकार में जाना ना बाबा ना, सरकार में गए तो पार्टी तोड़ने की कवायद उसी दिन से शुरू। देखते हैं क्या फैसला लेते हैं, लेकिन जो भी होगा बहुत दिलचस्प होगा। मीडिया गॉसिप चल रही है, उसे चलने दीजिए। सिवाय स्पीकर का पद मांगने की जो chandrababu naidu की पार्टी की तरफ से कहा जा रहा है, बाकी जो भी गॉसिप आप सुन रहे हैं कि कोई होम मांग रहा है, कोई रेलवे मांग रहा है, कोई रक्षा मांग रहा है, कोई सड़क परिवहन मांग रहा है, ये सब चलने दीजिए। ये दोनों बहुत मैच्योर पॉलिटिशियन है, ये कभी भी नहीं चाहेंगे कि इनकी पार्टी दिल्ली में सत्ता के हिस्सेदार बनकर भारतीय जनता पार्टी के पॉलिटिकल मंसूबे को पूरा करने में कामयाब हो और ये दोनों अपनी पार्टियों को फिनिश करवा दें, ये नहीं चाहते। देखते हैं क्या होता है। अस्तित्व का सवाल इन दोनों पार्टियों का है और अस्तित्व का सवाल इस देश में लोकतंत्र का है। तो लोकतंत्र बचाने की कवायद में असली खेल तो आगे शुरू होना है जब संसद के सत्र का पहला दूसरा दिन होगा, उस दिन से शुरू होना है कि क्या नरेंद्र मोदी बहुमत साबित कर पाएंगे या बहुमत साबित करने के पहले ही इंडिया गठबंधन प्रधानमंत्री पद और उप प्रधानमंत्री पद को लेकर कोई बड़ा खेल कर देगा। किसी भी तरह के खेल के लिए स्पीकर का पद बहुत जरूरी है और स्पीकर के पद पर chandrababu naidu की दावेदारी को नरेंद्र मोदी और अमित शाह किस तरह से लेते हैं और सत्ता में शामिल होने के लिए यदि ये तैयार नहीं होते हैं तो आखिर बीजेपी के पास विकल्प क्या है। देखते जाइए सियासत लोकसभा चुनाव के साथ जो 2014 और 19 में राजनीति करीब करीब कुछ दिनों के लिए ठंडी पड़ जाती थी, अब असल खेल नतीजों के बाद तो अब शुरू हुआ है और अब ये आगे आपको देखने को मिलेगा कि ये किस तरह से चलता जाएगा। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।